Hello students, welcome again in TEACHER'S CORNER and MARIGOLD Book 5, and this is the poem The Lazy Frog. सबसे पहले चित्रों को देखते हैं। The Lazy Frog में हमें चित्र दिए गए हैं। ये है Lazy Frog की मदर। तो ये Lazy Frog कहाँ होगा? देखिए, फ्रॉग तो अमूमन तालाब के आसपास पानी के इर्द गिर्द ही रहते हैं ना। तो ये तालाब है और तालाब में तरह तरह की मछलियां हैं और ये इसकी बूढ़ी मदर है जो उसे कुछ निर्देश दे रही है। एक बड़ा सा लॉग है, लट्ठा है, पुरानी लकड़ी का कोई ठूंठ है जिसे लॉग कहते हैं, उस पे लोल कर रहा है, आराम से पसरा हुआ है। और देखिए ये यहाँ पर ये लेडी फ्रॉग आई है, यानी कि एक मेंढकी आई है, लेकिन इसको बिल्कुल भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो ये आलसी है, हमेशा लेटा रहता है और इसको कोई काम धंधा पसंद नहीं है। The Lazy Frog, आलसी मेंढक। On school day you are busy studying, playing and chatting with friends. School के दिन आप दोस्तों के साथ बातचीत करने में, खेलने में और पढ़ने में व्यस्त रहते हो, बिजी रहते हो। When you have a holiday from school, जब आपकी स्कूल से हॉलीडे छुट्टी होती है, what do you do, आप क्या करते हैं? Would you behave a little like the frog, क्या आप थोड़ा सा उस फ्रॉग के जैसे ही व्यवहार करोगे, पेश आओगे? इन the following poem, जो आने वाली पोएम में दिया। Fred is a very lazy frog who lolls all day upon a log. He always manages to slip doing a single stroke of work. His poor old mother calls in vain, come in and help. He does not bother to move 2 inches, much preferring to be extremely hard of hearing. He lies there in a silent heap and stays conveniently asleep. Fred is a very lazy frog. Fred नाम का ये Lazy Frog है, बहुत ही आलसी फ्रॉग है, मेंढक है। Who loafs all day upon a log, जो हमेशा किसी लट्ठे में लेटा रहता है, पसरा रहता है। He always manages to shirk doing a single stroke of work. छोटे से छोटा काम भी वह टाल देता है, manages to shirk. His poor old mother calls in vain, उसकी बूढ़ी माँ, बेचारी बूढ़ी माँ, कॉल्स इन वेन, व्यर्थ ही, बेकार में ही उसे आवाज देती है। क्या कहती है? कम इन एंड हेल्प, आओ और मदद करो। He does not bother, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। To move two inches, much preferring to be extremely hard of hearing. दो इंच भी वो हिल जाए, इससे ज्यादा वो पसंद करता है कि वह ऐसा दिखे कि हार्ड ऑफ हियरिंग, जैसे बहरा हो, जैसे उसे उसके कान खराब हो, सुनाई नहीं देता हो, ऐसा व्यवहार करता है। He lies there in a silent heap, किसी ढेर की तरह वह चुपचाप लेटा रहता है। And stays conveniently asleep, conveniently आराम से asleep. If a lady frog hops past, you would think he would get up at last to go and help her in her way. But no, I am ashamed to say that when a lady frog comes by, he does not open, open up one eye. If a lady frog hops past, या फुदकते हुए, हॉप करते हुए कोई लेडी फ्रॉग यानी कि मेंढकी वहां से गुजरती है, you would think he would get up at last, आप तो सोचते होंगे कि वो अंततः उठ जाएगा, खड़ा हो जाएगा। To bow and help her in her way, और झुकते हुए उसे उसके रास-, उसे रास्ता दिखाएगा, उसका हाथ पकड़ते हुए, उसका अभिवादन करते हुए वह उसे रास्ता दिखाएगा। बट नो, लेकिन ऐसा नहीं है। I am ashamed to say, मुझे तो शर्म आ रही है ऐसा कहने में, that when a lady frog comes by he does not open up one eye, कि जब भी कोई लेडी फ्रॉग मेंढकी वहां से गुजरती है, he does not open one eye, वो तो अपनी एक आंख भी नहीं खोलता है।